हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू करेंट अफेयर फंडा आज हम इस वीडियो में बेसिक कंसेप्ट ऑफ केमिस्ट्री का पार्ट टू देखेंगे इसका पार्ट वन कवर किया जा चुका है इस वीडियो को शुडू करने से पहले जैसे कि आप देख रहे हैं कि नीचे आपको सब् आपको शेयर कर सकते हैं साथ में इस वीडियो पर आप कमेंट भी दे सकते हैं So, let us start with the video. सबसे पहला term आ रहा है ions. इससे पहले हमने क्या discuss किया था? इससे पहले हमने atom के बारे में discuss किया था, कि atom कीन से मिलकर बना होता है? Atom मिलकर बना होता है proton, electrons and neutron से मिलकर. अगर हम atom का देखें कि atom क्या है? Atom is made up of proton, neutron and electrons. proton के उपर होता है positive charge, neutron के उपर zero charge मतलब कोई भी charge नहीं होता और electron पे होता है negative charge. तो अगर हम एक atom की बात करें, तो atom is a neutral, इसमें जो कोई charge नहीं होता, क्योंकि जितने proton होंगे उतने ही electron होंगे, तो जितना positive charge होगा उतने ही negative charge को balance कर देगा. neutron के उपर कोई charge नहीं होता. So therefore, अगर एक atom के आरे में देखें, तो वो एक neutral होता, इसके उपर कोई charge नहीं होता. अब ions क्या होते हैं, यह ions के formations कैसे होती है, ions is actual में positively और negatively charged atom है. अब वो क्यों होता है, अगर किसी neutral atom में से हम electrons को निकाल दें या electrons को उसमें add कर दें, उस case में जो formation होती है, अब जो उसका रूप बदलता है वो बन जाता है ions. अब यह ions दो तरीके के होते हैं, cations and anions. cations की formation तब होती है, जब atom में से electron को निकाला जाता है, जब electron को निकाला जाएगा, electron का charge है negative, that means उसमें अब negative charge कम हो जाएगा, अब positive charge उसके अंदर भर जाएगा, तो अब जो entity की formation होगी, अब जो बनेगा, वो बनेगा cations, इसका मतलब है कि उसके ओपर कौन सा charge होगा, positive, इसी तरीके से anion क्या होते हैं, anion का मतलब है, जब किसी neutral atom में electron का addition होता है, वो electron को gain कर लेता है, उस case में जो entity की formation होती है, वो होता है anion, क्योंकि electron जब आते हैं, इसका मतलब है कि electron के उपर होता है negative charge, means अब negative charge की quantity है, वो atom के अंदर जाद होगा, so therefore, it gains negative charge, so here is the formation किस तरीके से cation और anion की formation होती है, come to the next slide, यहाँ पर हमने formation लिए है, formation of a cation, formation of a cation, कि किस तरीके से cation की formation होती है, यह देखें, यह एक neutral atom है, neutral atom, यहाँ आपने example लिया है, sodium का, sodium का जो atomic number है, वो है 11, मतलब z is equal to 11, अगर इसका electronic configuration आप लिखेंगे, तो वो हो जाएगा 2, 8 and 1, किस तरीके से electronic configuration लिखा जाता है, किस तरीके से electrons का contribution होता है, शेल में वो हमने इसके first part में discuss किया है, तो आपने अगर वो part नहीं देखा है, so please आप उस part को एक बर देखिएगा, 2, 8, 1, so अब इसका जो last shell है, last shell मतलब यह वाला third shell, उसके अंदर एक electron है, so to gain the stability, मतलब यह neutral atom, इस वक्त यह atom है sodium का, यह neutral है, जितने इस पर proton है, उतने ही इसके अंदर electrons है, इसके last shell में one electron है, so to gain the stability, मतलब stable होने के लिए, 2, 8 का collaboration लेने के लिए, इसको इस एक electron को donate करना पड़ेगा, मतलब देना पड़ेगा, तो जब अगर यह एक electron दे देगा, एक electron इस बिसे निकल जाएगा, now, अब जो formation होगी, वो हो जाएगा cation, अब यह बना देगा cation, positive charge entity, जैसे कि आप यहाँ पर slide पर देखेगा, यह है neutral atom of sodium, जिसके अंदर 11 electron है और 11 proton है, proton हमेशा center में होते हैं, हमेशा nucleus में होते हैं, और electron चारो तरफ nucleus के revolve कर रहे होते हैं, तो यहाँ पर जो दिखाए गया है इस picture में, plus 11 मतलब की यह number of protons, which have the positive charge, यह plus का मतलब है positive charge, चारो तरफ इसके 11 electron revolve कर रहे हैं, यह जो 281 लिखा है, यह 281 electron का distribution है, किस तरीके से shell में electron revolve कर रहे हैं, nucleus के चारो तरफ, तो 11 electron बहार revolve कर रहे हैं, यह this negative charge, मतलब जो electron पर जो charge है negative है, जो यह sign आप देख रहे है negative का, यह इसी चीज़ को दरशाता है, 11 इसके अंदर proton है, 11 ही neutron है, sorry, 11 ही electron है, so therefore, they balance the charge, इसलिए हम कहते हैं, कि यह neutral है, इसके उपर कोई charge इस वक्त नहीं है, अब जब एक electron यह donate कर देगा, एक electron यह निकल जाएगा, इसमें से, neutral item में से, now उसके अंदर अब negative charge कम हो जाएगा, क्योंकि एक electron उसमें से निकल गया है, subtract हो गया है, क्या चीज़ भढ़ जाएगी, भढ़ जाएगा positive charge, so therefore, अब जो formation होगी, अब होगी iron की formation, क्योंकि एक electron निकल गया, इसका मतलब है, अब होगए 10 electron, यह जो आप 10 देख रहे हैं, यह होगए electrons, proton उसमें 11 के 11 रहे गए, इसका मतलब है, जो positive, जो entity है, उसकी मात्रा बढ़ गई, यह हो गई क्याटाइन की formation, which has the positive charge, so sodium ion मतलब Na plus की formation, जिसमें होते हैं 11 प्रोटाइन और 10 electron, क्याटाइन का जो size होता है, हमेशा neutral atom से कम होता है, क्योंकि उसमें से एक electron का निकलना है, मतलब एक electron उसमें से दिकल गया है, अब हम आते हैं एनायन पे, कि एनायन की formation क्या है, यहाँ जो example लिए गया है, वो chlorine का लिए गया है, क्लोरीन का symbol है CL और जिसका atomic number है 17, तो अगर हम electron का distribution देखें, electronic confrontation इसका लिखें, तो वो हो जाएगा 2, 8, 7, अब इसमें, इसके nucleus पे 17 इसमें proton हैं, और 17 ही इसमें electrons हैं, वो electrons यह जो आप बाहर देख रहे हैं, dot dot, यह electrons को दशारा है, और यह electron बाहर रिवाल्व कर रहे हैं, इसके nucleus में क्या है, nucleus में 17 ही proton होंगे, क्योंकि यह electrically neutral है इस वक्त, अगर 17 electron है, तो 17 ही इसके अंदर proton होंगे, 18 इसके अंदर neutrons हैं, तो अब आप देख रहे हैं कि इसके last shell में 7 electron हैं, to gain the stability, मतलब अपना octate पूरा करने के लिए, that means 8 का आंकड़ा लेने के लिए इसको एक electron की जरूरत है, तो chlorine atom की क्या tendency रहेगी, उसकी tendency रहेगी, कि वो एक electron कहीं से उसको मिल जाए, एक electron का इसमें addition हो जाए, जिससे कि अब उसके last shell में हो जाएंगे 8 electron, और वो stability को attain कर लेगा, तो यही चीज़ होती है, now it gained one electron, यह जो red color का आप देख रहे हैं, यह एक electron gain किया हुआ है, किसी से इसने एक electron accept किया है, अब इसके पास हो गए 18 electrons, इसका मतलब है कि अब इसके उपर negative charge भर जाएगा, क्योंकि अब electron इसमें add हुआ है, which carries a negative charge, तो जो chlorine ion होता है, जो chloride ion होता है, means Cl minus, यह एक anion है, which has the negative charge, anion का जो size होता है, वो हमेशा larger होता है, than the neutral atom, larger than neutral atom, सो अभी तक हमने देखा कि cation और anion की formation किस तरीके से होती है, अब हम बात करते हैं ionic compound के बारे में, अभी तक हमने देखा कि जो sodium का neutral atom है, that means, which is denoted by Na, यह बना देता है sodium cation with loss of one electron, एक electron इसमें से निकल गया और इसने बनाया sodium cation, इसी तरीके से chlorine, chlorine का यह neutral atom है, इसमें एक electron का addition हुआ, इसने एक electron ले लिया, अब इसने क्या बना दिया, Cl minus Nion, chloride ion, तो अब इनके बीच में जो bond formation होगी, that means, Na plus and Cl minus, Na plus, plus Cl minus, यह बना देगा NaCl, और which is a salt, यह जो NaCl है, यह एक ionic compound है, क्योंकि इनके बीच का आप देखे, यह Na plus मतलब cation और Nion, इनके बीच का जो electrostatic attraction है, उसकी वज़े से यह bond formation हुई है, नाव, यह Na plus और Cl minus ने मिलकर बनाया NaCl, यह जो compound है, इस compound को अब जो बना उसको कहते हैं, ionic compound, और यह जो bond है इनके बीच में, उसको कहते हैं ionic bond, इसी तरीके से हम example ले सकते हैं KCl का, KCl के अंदर भी same case है, यह जो K symbol है, यह potassium का symbol है, इसने एक electron दे दिया, तो therefore it formed the potassium ion with loss of one electron, Cl का same रहेगा, Cl chlorine, एक electron ले लेगा और यह form करेगा chloride ion, अब जो bond formation होगी, वो K plus and Cl minus के बीच में होगी, it forms the bond, K plus, plus Cl minus, यह बना देगा KCl, KCl is also an ionic compound, यह भी एक ionic compound है, इनके बीच का जो bond है, वो ionic bond है, writing of formula of molecule compound, जब हम molecule compound की बात करते हैं, कि किस तरीके से हम इसका formula लिख सकते हैं, यहाँ पर एक question के form में हमें कुछ examples हैं, जिसको हम solve करेंगे, और उसके base पर इसको देखने ही कोशिश करेंगे, the valency of carbon is 4, जब भी हम valency की बात करते हैं, कि valency term का मतलब क्या होता है, जो last shell होता है, वो होता है valence shell, जैसे carbon की case में देखा जाए, तो carbon का जो atomic number है, वो है 6, इसका electronic configuration आप लिखें, तो वो हो जाएगा 2, 4, इसका जो last shell है, that means जो second shell है, carbon के case में वो इसका valence shell है, इस भी जो electron present हैं, उनको valence electron कहते हैं, लेकिन what about the valency, valency term का मतलब क्या होता है, valency term का मतलब होता है, कि इस last shell में octate को पूरा करने के लिए, मतलब stability को gain करने के लिए, जितने electron की देंदारी या लेंदारी होती है, जितने electron दिये जाते हैं, या लिये जाते हैं, उनको हम valency कहते हैं, अब जैसे carbon के case में देखी, अब 2 और 4 है, last shell में 4 electron है, अपना octate पूरा करने के लिए, इसको 4 electron की need और है, या तो ये 4 electron की साज़दारी कर ले, या 4 electron ही दे दे, इस case में 4 electron की साज़दारी करना, इसके लिए फायदे मन रहेगा energy wise, मतलब energy की concept भी देखा जाए, तो ये 4 electron को donate करने से अच्छा है, कि वो 4 electron की sharing कर ले, so therefore, mostly जो carbon फॉर्म करता है, वो covalent compound फॉर्म करता है, जिसको हम आने वाले वीडियो में discuss करेंगे, कि covalent compounds क्या होते हैं, जहां पर sharing होती है electrons की, यहां जो इसको हम बताना चाहरे हैं, वो है valency, so therefore, carbon is tetravalent, क्यों, क्योंकि इसको चार electrons का लेंदारी है, या देंदारी है, साज़ेदारी है, मतलब जो involvement है electron की, वो चार electron की involvement है chemical reaction में, so इसकी valency हो गई, 4, अब हम chlorine की बात करते हैं, chlorine की valency यहां 1 दी हुई है, जबकि जो chlorine का atomic number है, वो है z is equal to 17, मतलब इसका configuration लिखें तो वो हो जाएगा 287, अब last shell, मतलब valence shell के अंदर जो electron है, जो है, वो है seven, इसका मतलब है, क्या यह heptavalent है, means कि इसके अंदर क्या, इसकी valency seven है, नहीं, इसकी valency seven नहीं है, क्यों, क्योंकि अपने large shell को पूरा करने के लिए, मतलब अपना octet पूरा करने के large shell में, इसको एक electron की need है, 8 electron का complete package करने के लिए, इसको एक electron की need है, तो ये एक electron लेता है, अब इसमें हो जाएंगे 288, यानि कि जो इसकी लेंदारी है, वो एक electron की है, so therefore हम कहते हैं कि chlorine is monovalent, मतलब इसकी valency है 1, अब हम question पर आते हैं, ये तो हमने बात करी कि valency क्या होती है, कि ऐसे आगे-अगे हम question में valency को भी discuss करते जाएंगे, जिससे कि valency का concept आपके लिए clear हो जाए, the valency of carbon is 4, and that of chlorine is 1, what will be the formula of the compound, अब हम compound का formula किस तरीके से लिखेंगे, सबसे पहले इसका एक तरीका है, आप उपर लिखे symbol, symbol हम लिखेंगे carbon, carbon का symbol है C, chlorine का symbol है C, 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 L, अब हम नीचे लिखेंगे valency, carbon के valency हमें दी हुई है 4, और chlorine के valency है 1, तो जब भी molecule compound form होते हैं, always, हमेशा nature में भी, हमेशा valency settle होती है, मतलब ये एक दूसरे की valency को settle करते हैं, उसको adjust करते हैं, जो bond formation होगी, वो होगी C, C, L, ये जो compound बना हो C, C, L बना, अब हमसे पुछा जा रहा है कि इसका formula क्या होगा, मतलब ये किस ratio में इसमें carbon chlorine present होगा, always, ये valency को settle करता है, इसका मतलब है, इसको आप cross इस तरह से लगाईए, carbon की नीचे आजाएगा one, और chlorine की नीचे आजाएगा four, इसका मतलब है कि एक carbon atom के लिए four chlorine atom को ये adjust करता है, क्योंकि, देखे, carbon की valency है four, इसको four electron की साज़ेदारी चाहिए, या इसको four electron चाहिए, chlorine का है कि उसके valency एक है, इसका मतलब है कि उसको एक electron चाहिए, वो इसको carbon से मिलेगा, so, इस तरीके से carbon के चारो तरफ चार क्लोरीन atom अर्जेस्ट हो सकते हैं, अब इसका जो formula वो हो गया, वो हो गया CCl4, इसको आप इस तरीके से देखिए, carbon, carbon के पास है चार electron इस वक्त, इसके valence shell में है, चार electron, chlorine इस formula में, CCl4 में, एक carbon atom के साथ चार क्लोरीन है, इसका मतलब है यहां पर क्लोरीन है, एक क्लोरीन यहां है, एक क्लोरीन यहां है, और एक क्लोरीन यहां है, यह हो गई bond formation, that means now the bond has been formed like this, एक कर्बन के साथ 4 क्लोरीन अटाएश्ट है, compound बन गया, CCL 4, so answer this question is CCL 4, next हम question पर आते हैं, the valency of an element X is 1, कहां पर हमें कोई भी, कोई X इसका किसी का symbol नहीं है, ऐसे हमें एक element दिया हुआ है X, उसका, उसके valency हमें given है 1, and that of oxygen is 2, इस question पर आने से पहले हम थोड़ा उसका valency को discuss कर लेते हैं, कि oxygen की valency 2 कैसे हुई, इसका जो atomic number है, वो है 8, oxygen का, तो इसका electronic configuration जब हम लिखेंगे तो वो हो जाएगा 2 and 6, इसका मतलब है last shell में हो गए, valence shell में हो गए 6 electron, लेकिन इसकी valency 6 नहीं है, इसकी valency होती है 2, यह divalent है, इसकी जो valency है, वो 2 है, क्यों, क्योंकि इसको अपना octet पूरा करने के लिए, last shell में 8 electron लेने के लिए, इसको 2 electron की need है, 6 तो इसके पास है, 8 electron यह किसी से ले लेगा, किसी से भी accept कर लेगा, so therefore, इसकी जो need है, वो 2 electron की है, 2 electron इसको चाहिए अपना octet पूरा करने के लिए, तो इसकी oxygen की valency है, वो 2 है, यहाँ question पर देखे, the valency of an element x is 1 and that of oxygen is 2, so therefore, यहाँ में इसले गिवन है, कि oxygen की valency 2 है, what will be the formula of the compound, अब हमसे formula पुछा जा रहा है, compound का, same तरीके से आप इसको लिखिए, symbol and valency, symbol, एक element का हमें x गिवन है, और दूसरा है oxygen, जो element x है, उसकी valency हमें 1 गिवन है, और oxygen की होती है, 2, valency हमेशे एक दूसरे को settle करती है, for compound formation, तो जो compound बनेगा, वो बनेगा, x के नीचे 2 और o के नीचे 1, मतलब x2o, so this is the compound, जो हमसे पूछा जा रहा है, कि उसका molecule formula क्या होगा, यह था तरीका कि किस तरीके सा molecule formula लिखते हैं, एक last question हम देखते हैं, an element Z forms an oxide ZO3, कोई एक element Z है, जो की एक oxide की formation करता है, उसका formula है ZO3, अब हमसे दो पार्ट में एक question पूछा जा रहा है, what is the valency of element Z, इस compound में, जो compound form हुआ है, oxide ZO3, इसमें element Z की valency क्या है, अब जैसे कि आप जानते हैं, कि जो oxygen की valency है, oxygen valency of oxygen is equal to 2, इससे पहले हमने discuss किya, कि oxygen की valency 2 है, मतलब एक oxygen atom की valency 2 है, यहाँ इस compound में, ZO3 में, oxygen कितने हैं, तीन, तीन oxygen, तीन oxygen atom present है, एक Z atom के लिए, तीन oxygen की ज़रूरत है उसकी valency settle करने के लिए, इसका मतलब क्या हुआ, valency of 3 oxygen, 3 oxygen atom is equal to 3 into 2, अगर एक oxygen atom की valency है 2, तो 3 oxygen atom के लिए, इसका मतलब है 6, इसका मतलब है, अगर एक Z atom के लिए, तीन oxygen atom की ज़रूरत है, मतलब इसकी valency को settle करने के लिए, कम से कम 6 electron की need है, वो इसको, तो therefore, यहां से हम निकाल सकते हैं, कि valency of Z is equal to 6, so, इसका first part solve होता है, what is the valency of element Z, valency of element Z is equal to 6, what will be the formula of the fluoride of Z, अब second part हम से पुछा जा रहा है, कि अब अगर Z, जो element है, वो fluoride के formation करता है, fluoride मतलब होता है, कि इसका combination अब हो रहा है, फ्लोरीन के साथ, तो यहां पर पहले symbol आप लिखिए, और यहां पर लिखिए, valency, symbol, एक element तो Z हमें given है, और दूसरा है, वो बना रहा है, fluoride, इसका मतलब है, उसका combination अब हो रहा है, fluorine के साथ, fluorine और chlorine, iodine, यह सब halogens कहे जाते हैं, यह सब एक group में है, so therefore, इनकी इसकी जो valency होगी, वो भी same होगी, Z की valency हमने उपर इसके first part में निकाली है, वो है 6, fluorine की जो valency होती है, वो होती है 1, chlorine की तरह ही, इसकी valency भी 1 होती है, so यहाँ पर इसको आप इस तरह की साथ क्रॉस आउट करिए, formula बनेगा ZF, अब उसके नीचे आप किस तरीके से अभी किस ratio में present है, Z का है 1 और F का है 6, इसका मतलब है ZF6, ZF6 is the compound which formed by the element Z with the combination of fluorine, so यह हमने अभी तक देखा कि किस तरीके से हम molecular compound लिखते हैं, किस तरीके से उसका formula लिखा जाता है, with this, we ends our video, अगर आपको वीडियो पसंद आया है, तो आप उसको like कर सकते हैं, आप कमारे चल्ड को subscribe भी कर सकते हैं, साथ में इस वीडियो का आप शेयर भी कर सकते हैं, this is our current affair, please, this is our Twitter handle link, और इसके लावा हमारे study group का लिंक आपको description box में मिल जाएगा, और इसके अलावा भी chemistry में, अभी तक काफी topic कवर के जा चुके हैं, यह जो हमने basic concept का part second किया है, इसका part first भी हमने cover किया है, जहां हमने बिल्कुल basic से start किये, तो अगर आपने वीडियो नहीं देखा है, तो please do watch those videos also, with this note, we end our session, thanks, thanks for listening me, have a nice day.